अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को KNOWLEDGE 4 INDIAN. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Tendomac tablet के बारे में। अब इस टैबलेट के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, प्राइस से शुरुआत करते हैं तो टू एट्टी फोर रुपीज़ में आपको ये पंद्रह टैबलेट मिलती हैं। अब प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। अब ये जो है Macleods Pharma वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस Tendomac tablet को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको जो है आप कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हो या फिर आप चाहें तो इसको ऑनलाइन भी गूगल पर सर्च कर सकते हो। बात करें कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है टेंडोमैक में, तो इसमें है Chondroitin sulphate सोडियम जो कि टू हंड्रेड एम जी में रहेगा, Collagen Peptide टाइप वन जो कि फोर्टी एम जी में रहेगा। इसके अलावा Vitamin C है जिसको आप एस्कॉर्बिक एसिड भी बोलते हो, ये रहेगा थर्टी फाइव एम जी में। इसके अलावा इसमें है Sodium hyaluronate जो कि रहेगा आपका थ्री हंड्रेड एम जी में। तो ये इसके कंपोजिशन है जिससे ये जो है टैबलेट बनाई गई है। अब बात करें इसके फ़ायदे के बारे में, तो देखिए अगर आपको अर्थराइटिस है, गठिया की बीमारी है, तो उसमें काफ़ी अच्छी ये मेडिसिन होती है। अब अर्थराइटिस में, गठिया में होता क्या है कि जो है जोड़ों में दर्द होता है, ख़ासतौर से घुटने में काफ़ी दर्द होता है। अब इसके अलावा जो जॉइंट्स में stiffness हो जाती है, जो जकड़न हो जाती है, उसमें काफ़ी ये काम जो है करती है टैबलेट। कई बार आपने देखा होगा कि जो जॉइंट्स होता है, जॉइंट्स होते हैं उनके मूवमेंट में काफ़ी दिक्कत होती है। और उसके अलावा जो है हमारे जॉइंट्स में पेन होता है, जोड़ों में दर्द होता है, चाहे वो घुटने हो, कंधे हों, उसमें ले सकते हैं। osteoarthritis में काम करती है ये। इसके अलावा cartilage को डैमेज होने से बचाती है, टेंडन को डैमेज होने से बचाती है। अब ये जो cartilage और टेंडन है ये काफ़ी सपोर्ट करते हैं आपकी bone को। अगर इनमें प्रॉब्लम होगी ना तो आपकी bone में दिक्कत होगी। इसके अलावा फ्लेक्सिबल करती है जॉइंट्स को, जिसमें कि आपके जो जॉइंट्स होते हैं वो अच्छी तरीके से मूव हो सकें। और देखिए इसके अलावा इसके इनडायरेक्टली फ़ायदे और भी हैं, जैसे कि जो आयरन होता है उसके एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देती है। अब इसकी प्रॉपर्टीज़ है एंटी एजिंग, मतलब ये स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि देखिए जो कोलेजन होता है, अब ये जो कोलेजन होता है ये आपकी स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही साथ जैसे कि मैंने बताया कि जॉइंट्स के लिए तो अच्छा होता ही है। इसके अलावा जैसे कि टेनिस एल्बो टाइप की आपको दिक्कत हो गई है, जो कि स्पोर्ट्स जो खेलते हैं या फिर इस तरीके के ज़्यादा काम करते हैं, जिम जाते हैं, तो उनको देखा गया कि टेनिस एल्बो हो जाता है, उसमें ले सकते हैं। आपके cartilage और टेंडन के लिए काफ़ी अच्छी जो है ये Tendomac tablet होती है, जैसे कि मैंने बताया। तो ये इसके कुछ मेन फ़ायदे थे जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। तो देखिए एक टैबलेट आपको एक दिन में एक ही बार लेना है और इसको कुछ भी खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा, और सिंपल इसको पानी के साथ ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो दूध के साथ भी ले सकते हैं। अब मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और प्रेगनेंसी में इसको लेना है तो डॉक्टर की सलाह से, क्योंकि प्रेगनेंसी में अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन हमको नहीं खाना चाहिए। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो नोजे टाइप लग सकता है, पेट में दिक्कत हो सकती है, ये इसके मेन साइड इफेक्ट हैं जो कि हर किसी को नहीं होते हैं।
अब इसके अलावा अगर कोई दूसरी मेडिसिन आपकी चल रही है इस टाइप की तो उसके साथ ले सकते हैं या नहीं, तो मैं मना करूँगा। अगर इस टाइप से कोई भी मेडिसिन चल रही है, जैसे कि जिसमें कोलेजन है या कॉन्ड्रेटिन है या फिर हाइलोरेनेट है, तो इस टाइप से आपको मेडिसिन नहीं लेनी है, नहीं तो ओवरडोज हो जाएगा, या फिर डॉक्टर से सलाह करें। हाँ, इसके अलावा कोई कैल्शियम की मेडिसिन हो गई, मल्टीविटामिन, डायबिटीज़ की, बीपी की, ये सब ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कब तक लेना होता है तो ये तो डिपेंड करेगा आपकी प्रॉब्लम पर, आपको कितनी समस्या है, क्या बीमारी है। हालांकि आप इसको 1 से 3 महीने तक ज़रूर लेकर देखें बेस्ट रिजल्ट के लिए, और कई बार इसको लंबे समय तक भी लेना पड़ सकता है, लेकिन लंबे समय तक लेना है तो फिर डॉक्टर की सलाह से ही लें। जो ऑर्थोपेडिक्स होते हैं, जो हड्डियों के डॉक्टर होते हैं, उनकी सलाह से लें तो बेहतर रहेगा। अब रिजल्ट के बारे में बात करें तो कम से कम 1 महीना लीजिए, 1 महीना या 15 से 30 दिन लेके देखिए, आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा या रिजल्ट मिलेगा इस Tendomac tablet का। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये मेडिसिन या टैबलेट लेते हो तो देखिए, आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है। इसके अलावा आपको जंक फूड हो गया, फास्ट फूड, ज़्यादा ऑयली, ज़्यादा मीठा, मैदे से बनी चीज़ें, तली हुई चीज़ें, बाहर का खाना पीना, ये सब ना करें, ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, थोड़ी सी कैल्शियम की क्वांटिटी देखें, मतलब कैल्शियम वाला जो खाना होता है जिसमें ज़्यादा कैल्शियम रहता है वो ज़्यादा आप लें तो आपके जोड़ों के लिए, हड्डियों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अब इसके अलावा आप एक्सरसाइज तो ज़रूर करते रहें, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपका अगर बहुत ज़्यादा वज़न ज़्यादा है तो उसको भी कंट्रोल करें। ये सब जो है हमारी हेल्थ के लिए सही रहता है, हमारी हड्डियों के लिए भी सही रहता है। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में KNOWLEDGE 4 INDIAN.